आखिर क्यों बढ़ा Lockdown? क्या फेल रहा पहला Lockdown? पहले Lockdown में बढ़े कितने मामले? हर मन में उठ रहे सवाल। 3 मई तक देश भर में Lockdown बढ़ गया है, लेकिन जोखिम रुकने का नाम नहीं ले रहा। और गृह मंत्रालय के सूत्रों की माने तो भारत में कोरोना के मामले मई के पहले हफ्ते में अपने चरम पर होंगे और उसके बाद मामले कम हो सकते हैं। लेकिन अगर वर्तमान स्थिति को देखते हैं तो मामले लगातार बढ़ रहे हैं और देश में खतरा भी इससे बढ़ता ही जा रहा है। किस तरह का रहा Lockdown 1.0? आंकड़ों के मुताबिक 21 दिन के पहले Lockdown के आखिरी हफ्ते से coronavirus केस के बढ़ने की रफ्तार में कमी आई है। देश भर में 25 मार्च को Lockdown लागू किया गया था। उससे पहले के हफ्ते यानी कि 18 मार्च से 24 मार्च के बीच देखा जाए तो coronavirus केस हर 3-3 दिन में दुगने हो रहे थे। Lockdown के पहले हफ्ते यानी कि 25 से 31 मार्च में coronavirus केस के बढ़ने की रफ्तार में कुछ कमी आई है। इस हफ्ते में केस हर 5 दिन में दुगने हुए, लेकिन अप्रैल के पहले हफ्ते में तबलीगी जमात देश में coronavirus संक्रमण को फैलाने वाला बड़ा कारण बना। इस हफ्ते में coronavirus केस बढ़ने की रफ्तार में तेजी आई, लेकिन रफ्तार तब भी Lockdown लागू होने से पहले के हफ्ते की तुलना में कम रही। पहले Lockdown का आखिरी हफ्ता। Lockdown का आखिरी हफ्ता यानी कि 8 अप्रैल से 13 अप्रैल के बीच केस बढ़ने की रफ्तार में खासी कमी आई। इस दौरान coronavirus केस ने दोगुना होने में एक हफ्ते से ज्यादा का वक्त लिया। 8 अप्रैल को भारत में पुष्ट केस की संख्या 5274 थी, लेकिन 13 अप्रैल तक ये बढ़कर 9352 हो गए। सबसे ज्यादा प्रभावित राज्य। 13 अप्रैल को महाराष्ट्र, दिल्ली, तमिलनाडु ऐसे राज्य थे जिनमें coronavirus केस की कुल संख्या 1000 से अधिक थी। महाराष्ट्र ऐसा राज्य है जहां देश में सबसे ज्यादा coronavirus केस सामने आ चुके हैं। देश की राजधानी दिल्ली में 13 अप्रैल तक 1176 केसों की पुष्टि हो चुकी थी। दिल्ली में भी स्थिति में थोड़ा सुधार आया। तमिलनाडु में 13 अप्रैल तक 1075 केसों की पुष्टि हो चुकी थी।
भारत और इटली में एक समय केस। अगर विकिपीडिया पर दी गई जानकारी की माने तो इटली और भारत दोनों ही जगह कोरोना 30 जनवरी से 10 फरवरी के बीच पहली बार रिकॉर्ड हुआ। इसके बाद 22 फरवरी तक इटली में इसके केस काफी बढ़ गए और मार्च के पहले हफ्ते तक वहां मौतों की झड़ी लग गई। उस हिसाब से भारत में कोरोना अब तक काफी नियंत्रित है। आशंका के उल्ट इसका फैलाव उस तरह अब तक नहीं नजर आया है। हमारे यहाँ 21 फरवरी तक कोरोना के करीब 80 मरीज थे। इसी दौरान पहली मौत हुई। क्या पहले Lockdown का समय था सही? काफी हद तक ये कहा जा सकता है कि भारत में 21 दिन का Lockdown का फैसला तभी कर लिया गया जब ये फैलना शुरू हो गया था। लिहाजा भारत में ये दिन काफी संवेदनशील थे और इतने दिनों में कोरोना के वास्तविक मरीज सामने आए। Lockdown से इसका फैलाव भी काफी हद तक रुक गया। दूसरे देशों के मुकाबले भारत देश में कोरोना के कुल 13,387 केस सामने आ चुके हैं। 1,749 लोग ठीक भी हो चुके हैं। पिछले 24 घंटों की अगर बात की जाए तो एक दिन में 1007 नए मामले सामने आए हैं। 23 नई मौतें भी दर्ज की गई हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने बताया कि भारत की स्थिति दूसरे देशों की तुलना में बेहतर है। भारत पहले से ही विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ काम कर रहा है। कोशिश की जा रही है कि वैक्सीन जल्द से जल्द बन जाए। Bureau report, Punjab Kesari, Navodaya Times TV.